Good morning friends, triple C revision class में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, डेली सुबह सात बजे इस रिवीजन क्लास को आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो सबसे पहले जिनका आज एग्जाम है, आप सभी को मेरी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं, ऑल द बेस्ट। आप सभी प्लीज़ अपने एग्जाम के बाद कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा आपका एग्जाम कैसा हुआ और हमारे वीडियोस के माध्यम से आपको कितनी हेल्प मिली। और अगर आपने अभी तक हमारे gyanxp मोबाइल ऐप पे ट्रिपल सी का मेगा टेस्ट नहीं दिया है तो आप इसे जरूर दीजिए। यहाँ पे काफ़ी जेन्युइन क्वेश्चंस दिए गए हैं और ये सभी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो जब भी आपको टाइम मिलता है यहाँ से इस मेगा टेस्ट को आप एग्जाम से पहले जरूर कंप्लीट कर लीजिएगा। आइए देखते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन, किस पीढ़ी का कंप्यूटर सबसे बड़ा था? बहुत बेसिक क्वेश्चन है, रिवीजन क्लास है तो बेसिक क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। और इसके साथ साथ आज शाम आठ बजे की triple C paper selection class को जरूर आप देखिए। डेली शाम को आठ बजे होती है पेपर सिलेक्शन की क्लास, मीन्स डेली के जो क्वेश्चंस आते हैं उनको हम सॉल्व करते हैं शाम आठ बजे की क्लास में। तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर्स का जो साइज था वो सबसे बड़ा था और इसमें कौन सी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हुई थी आप सभी कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगला क्वेश्चन है, चाइना का सर्च इंजन कौन सा है? ये सभी ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि प्रीवियस ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। ऑप्शन बी राइट आंसर है बाइडू, जो कि चाइना के एक सर्च इंजन है और ये चाइनीज भाषा में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईमेल में इनमें से किससे बचना चाहिए? ईमेल में इनमें से किससे बचना चाहिए? विषय पंक्ति मीन्स सब्जेक्ट लाइन, गलत पता मीन्स रॉन्ग ईमेल एड्रेस, फिर से पढ़ें मीन्स री रीड, या फिर स्माइलीज, किससे बचना चाहिए? तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, गलत ईमेल पता से हमें बचना चाहिए ताकि जिसको भी हम मेल भेजते हैं ऐसा ना हो कहीं पे गलत जगह पे चला जाए। और कई बार सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन होती है ईमेल में, तो गलत ईमेल आईडी पे शेयर होगी तो हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो ऑप्शन बी गलत ईमेल पते से हमें बचना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सा ईमेल के लिए एक माध्यम है? इनमें से कौन सा एक ईमेल के लिए माध्यम है? मीन्स इनमें से किसके माध्यम से ईमेल को भेजा जा सकता है? Intranet, internet, extranet, all of the above. इन सभी माध्यम से इंटरनेट ईमेल को भेजा जा सकता है, मींस मेल को सेंड किया जा सकता है। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। इंट्रानेट एक प्राइवेट नेटवर्क होता है जो किसी कंपनी के द्वारा अपनी कंपनी के अंदर नेटवर्किंग सेटअप करने के लिए स्टार्ट किया जाता है और यहाँ पे इनकी इंटरनल वेब एप्लीकेशंस भी इस पे काम करते हैं। जैसे कि इंटरनेट पे हम अलग-अलग वेबसाइट्स को एक्सेस करते हैं और इंटरनेट में कंपनी की खुद की अपनी एक प्लेटफॉर्म होती है, खुद का अपना वेबसाइट होता है जो उसी नेटवर्क पे काम करता है।
और इंटरनेट आप सभी जानते होंगे कलेक्शन ऑफ नेटवर्क्स होता है। और एक्स्ट्रानेट की बात करें तो ये किसी थर्ड पार्टी के द्वारा एक प्राइवेट नेटवर्क प्रोवाइड किया जाता है अलग-अलग कंपनियों को। सिक्योरिटी रीजन से कुछ ऐसी कंपनियां होती हैं जो एक्स्ट्रानेट पे काम करती हैं, मींस किसी थर्ड पार्टी नेटवर्क का इस्तेमाल करके अपने सर्विसेज को, मींस अपने ऑफिसेज को या फिर अपने ब्रांचेस को आपस में कनेक्ट करने के लिए एक्स्ट्रानेट नेटवर्क का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि बैंक्स, बैंक्स एक एक्स्ट्रानेट नेटवर्क पे काम करते हैं। तो option D all of the above means उपरोक्त सभी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किसने इंटरनेट को परिभाषित किया? इनमें से किसने इंटरनेट को परिभाषित किया? Which of the following define the internet? तो इंटरनेट को परिभाषित किया the Federal Networking Council, means option D right answer हो जाएगा, द फेडरल नेटवर्किंग काउंसिल। ये क्वेश्चन भी सेम टू सेम इसी तरह से ट्रिपल एग्जाम में पूछा गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, इंटरनेट को ग्लोबल इंफॉर्मेशन सिस्टम भी कहते हैं। Internet is also called global information system, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा ट्रू। अगला क्वेश्चन है, इंट्रानेट कंपनी की आंतरिक वेब है। अभी अभी मैंने एक्सप्लेन किया इंट्रानेट क्या होता है, तो बिल्कुल सही, कंपनी का एक आंतरिक या फिर इंटरनल वेब होता है, ऑप्शन ए ट्रू इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो रिवीजन क्लास में सभी ऐसे क्वेश्चंस को हम सेलेक्ट करके डिस्कस करते हैं आप सभी के साथ, जो क्वेश्चंस ट्रिपल सी एग्जाम में बार बार रिपीट हो रहे हैं। एक्स्ट्रानेट एक वेब के भीतर एक वेब पेज है। एक्स्ट्रानेट एक वेब के भीतर एक वेब है, ये भी सही। एक्स्ट्रानेट एक थर्ड पार्टी के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है और यहाँ पे कई अलग-अलग कंपनियां इस सर्विस का इस्तेमाल करती हैं एक प्राइवेट नेटवर्क के लिए। तो extranet is a web within a web, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा ट्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन इंटरनेट द्वारा उपयोग नहीं किया जाता? टीसीपी, एचटीटीपी, आईपी या फिर वीएसएनएल। वीएसएनएल का फुल फॉर्म क्या होगा? विदेश संचार निगम लिमिटेड, जो कि इंडिया का सबसे पहला ISP means internet service provider है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। जिस तरह से हम इंटरनेट पे एचटीटीपी या फिर टीसीपी का इस्तेमाल करते हैं, आईपी का इस्तेमाल करते हैं, उसी तरह से इंट्रानेट या फिर एक्स्ट्रानेट, इन तीनों में ही इस्तेमाल होते हैं ये सारे प्रोटोकॉल्स। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नए दो सौ रुपए के नोट का रंग क्या है? अब जितने भी मार्केट में आरबीआई के द्वारा नए करेंसी जारी किए गए, इन सभी से आ, उनके कलर के बारे में पूछा जाता है, फिर उनके साइज के बारे में पूछा जाता है। तो आप चाहें तो कहीं पे नोट कर लीजिए और याद रखिएगा, एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, ब्राइट येलो मींस चमकीला पीला कलर होता है टू हंड्रेड रुपीज के नोट का। अगला क्वेश्चन है, नए दो सौ रुपए के नोट का आकार मींस साइज क्या है? What is the size of new two hundred rupees note?
तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा 66 mm बाई 146 mm। कई बार इसको उल्टा लिखा जाता है, जैसे 146 बाई 66 mm, तो इसको भी याद रखिएगा, ये दोनों तरह से लिखा जा सकता है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यूपीआई का पूर्ण रूप क्या है? यूपीआई को किसने लॉन्च किया? एनपीसीआई ने लॉन्च किया, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। और एनपीसीआई क्या होता है? एनपीसीआई का फुल फॉर्म है national payment corporation of India, जिसने यूपीआई सेवा को जारी किया है या लॉन्च किया है। ऑप्शन बी राइट आंसर है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, और इसमें रियल टाइम में ट्रांजेक्शन होता है, मींस इमीडिएट फंड ट्रांसफर होता है। लिब्रे ऑफिस राइटर में हेडिंग थ्री लगाने की शॉर्टकट की क्या है? तो लिब्रे ऑफिस राइटर में heading one, heading two, heading three, heading four और हेडिंग फाइव तक होता है, जिसके लिए हेडिंग वन के लिए कंट्रोल वन, हेडिंग टू के लिए कंट्रोल टू और हेडिंग थ्री के लिए कंट्रोल थ्री, हेडिंग फोर के लिए कंट्रोल फोर और हेडिंग फाइव के लिए कंट्रोल प्लस फाइव का इस्तेमाल करते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option A control plus three. यदि आपके कंप्यूटर में डेट और टाइम गलत है तो कहां से सही करेंगे? बहुत बेसिक क्वेश्चन है, बट कई बार ट्रिपल एग्जाम में पूछा गया। तो अगर आपके सिस्टम में टाइम और डेट गलत है, उसे आप सही करना चाहते हैं तो कहां से सही करेंगे? Control panel. Option C right answer हो जाएगा। यहां से आप अपने सिस्टम के डेट और टाइम को करेक्ट कर सकते हैं या सही कर सकते हैं। दुनिया का पहला वेब ब्राउजर कौन सा है? दुनिया का पहला वेब ब्राउजर कौन सा है? तो देखिए यहां से दो क्वेश्चंस बनते हैं। जैसे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A W W W world wide web, जिसको कहा जाता है, उसको टिम बर्नर्स ली ने 1990 में डेवलप किया था, जो कि वर्ल्ड का सबसे पहला ब्राउजर माना जाता है और ये non G U I based web browser था। बट एक और क्वेश्चन पूछा जाता है, निम्नलिखित में से कौन सा दुनिया का सबसे पहला जी यू आई आधारित वेब ब्राउजर है? तो उस केस में ऑप्शन बी मोज़ेक, जिसको मार्क एंडरसन ने 1993 में विकसित किया था, ये विश्व का सबसे पहला जी यू आई आधारित एक वेब ब्राउजर है। ये भी याद रखिए, यहां से दो क्वेश्चंस बनते हैं। अगला क्वेश्चन है, कैल्क विंडो में कितने स्क्रॉल बार होते हैं? कैल्क विंडो में कितने स्क्रॉल बार होते हैं? तो लिब्रे ऑफिस राइटर में डिफॉल्ट रूप से एक स्क्रॉल बार होता है जो कि वर्टिकल होता है। अगर आप उसको जूम करते हैं हंड्रेड परसेंट से ज्यादा तो वहां पे आपको दो स्क्रॉल बार्स दिखाई पड़ेंगे, एक वर्टिकल, दूसरा होता है हॉरिजॉन्टल। बट कैल्क में दो स्क्रॉल बार डिफॉल्ट रूप से होते हैं। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों स्क्रॉल बार एक साथ दिखाई पड़ते हैं, डिफॉल्ट रूप से यहाँ पे दो स्क्रॉल बार्स होते हैं। अगला क्वेश्चन है, सीआरएम का पूर्ण रूप क्या है? हाल ही के ट्रिपल एग्जाम में इसका फुल फॉर्म कई बार पूछा गया है। तो आप डेली जिनका भी एग्जाम होने वाला है, आप सुबह सात बजे इस क्लास को आप ज्वाइन करते रहिए। इसके साथ साथ शाम आठ बजे वाली क्लास भी हमारी रेगुलर चलती है, उसको भी आप ज्वाइन करते रहिएगा।
तो option A customer relationship management. CRM का फुल फॉर्म क्या है? Customer relationship management. Vacuum tube को कब विकसित किया गया? इस क्वेश्चन को दो तरह से पूछा जाता है और हाल ही के जो ऑनलाइन टेस्ट होते हैं जिसपे हमने डिस्कस किया था शाम आठ बजे की जो क्लास होती है, इस तरह की सभी क्वेश्चन हम पहले डिस्कस कर चुके हैं डिटेल में। तो आप सब इन क्लासेस के वीडियोस को भी देखते रहिए, अलग से प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी। तो वैक्यूम ट्यूब को 1904 में विकसित किया गया और कई बार यहाँ पे 1904 की जगह पे 1906 का ऑप्शन दिया रहता है, तो दोनों ही करेक्ट हैं। अलग अलग बुक्स में कुछ में 1904 दिया गया, कुछ में 1906 दिया गया और ये दोनों तरह से क्वेश्चन ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन है, पर्सनल कंप्यूटर किस प्रकार का कंप्यूटर है? What type of computer is a personal computer? Mini, micro, mainframe या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो पर्सनल कंप्यूटर एक माइक्रो कंप्यूटर होता है और माइक्रो कंप्यूटर जितने भी होते हैं वो सिंगल यूजर कंप्यूटर्स होते हैं। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम जनरेशन के कंप्यूटर में स्टोरेज के लिए किसका प्रयोग हुआ? तो फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर्स में कौन सी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हुई थी? वैक्यूम ट्यूब, सेकंड में ट्रांजिस्टर, थर्ड में आईसी और फोर्थ में वीएलएसआईसी और फिफ्थ में यूएलएसआईसी प्लस एआई का इस्तेमाल होता है। और इस समय कौन सी जनरेशन चल रही? पांचवी पीढ़ी चल रही कंप्यूटर की, पांचवी पीढ़ी मींस फिफ्थ जनरेशन इस समय चल रही प्रेजेंट टाइम में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मैग्नेटिक ड्रम का इस्तेमाल हुआ स्टोरेज के लिए। कैल्क में काउंट फंक्शन केवल संख्याओं को गिनता है। ये क्वेश्चन भी रिपीटेड है, बहुत बार पूछा गया। तो काउंट एक ऐसा फंक्शन होता है लिब्रे ऑफिस कैल्क में जो सिर्फ नंबर्स मींस न्यूमेरिक वैल्यूज को काउंट करता है। और यहाँ पे अगर लिखा गया होता काउंट ए, तो ये alpha numeric means non empty cells को काउंट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं काउंट ए फंक्शन का। जबकि काउंट फंक्शन किस लिए इस्तेमाल होता है? केवल संख्याओं को गिनने के लिए। तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा ट्रू। कैल्क में न्यूनतम जूम क्या है? तो कैल्क में मिनिमम जूम होता है 20% और मैक्सिमम कितना होता है? 400%। तो ये भी याद रखिए, मैक्सिमम भी पूछा जा सकता है। आरटीजीएस की न्यूनतम सीमा 5 लाख है। बहुत बेसिक क्वेश्चन आप सभी को पता होगा। राइट आंसर होगा ऑप्शन बी फॉल्स, क्योंकि इसमें मिनिमम लिमिट क्या होती है? 2 लाख, ना कि 5 लाख। स्लाइड सॉर्टर व्यू में स्लाइड ऑटोमेटिक अल्फाबेटिकल ऑर्डर में सॉर्ट हो जाती है। तो स्लाइड सॉर्टर व्यू एक ऐसा व्यू होता है जहां पे अपनी स्लाइड्स को अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से अरेंज कर सकते हैं, बट यहाँ पे स्लाइड्स ऑटोमेटिकली अल्फाबेटिकल ऑर्डर में सॉर्ट नहीं होते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फॉल्स। तो अब आइए देखते हैं आज के क्लास का लास्ट क्वेश्चन। वह टेक्स्ट जो एक वेबसाइट को दूसरी वेबसाइट से जोड़ता है, वह टेक्स्ट जो एक वेबसाइट को दूसरी वेबसाइट या दूसरे वेब पेज से जोड़ता है।
Web text, hyper text, link text या फिर ऑल ऑफ द अबव। बहुत बेसिक क्वेश्चन है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, हाइपर टेक्स्ट, जो कि एक वेब पेज या फिर एक वेबसाइट को दूसरी वेबसाइट से जोड़ता है। तो ये था आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन। आप सभी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए आज की क्लास में आपके कितने क्वेश्चंस करेक्ट हुए और जिनका भी आज एग्जाम है आप सभी को मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट, ढेर सारी शुभकामनाएं। और अगर आपको अपने एग्जाम के कुछ क्वेश्चंस याद रहते हैं तो प्लीज आप हमें व्हाट्सएप पे जरूर सेंड कीजिएगा। हमारा व्हाट्सएप नंबर है eight one seven four eight four double three four two. आप हमें यहाँ पे अपने क्वेश्चन सेंड कीजिए। शाम आठ बजे की पेपर सोल्यूशन की जो क्लास होती है, हमारी लाइव क्लास होती है, इसमें आप सभी के द्वारा भेजे गए क्वेश्चंस को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। इससे आपको पता चलेगा उन क्वेश्चंस के राइट आंसर्स क्या हैं। प्लस जो लोग हमारे साथ जुड़ते हैं और जिनका आगे एग्जाम होता है, इन क्वेश्चन से काफी हेल्प मिलती है। तो आपके पास अगर टाइम है तो आप प्रीवियस ऑनलाइन टेस्ट के वीडियोस देखते रहिएगा, साथ में आप हमारी वेबसाइट gyanxp डॉट कॉम से भी प्रैक्टिस करते रहिए। ढेर सारे मॉक टेस्ट यहाँ पे अवेलेबल करा दिए गए। और इसके साथ साथ अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप हमारे gyanxp मोबाइल ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं और आप हमारी gyanxp डॉट कॉम वेबसाइट से भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आप सब कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए आज की क्लास कैसी लगी। और अगर आप ट्रिपल सी के बाद ओ लेवल करना चाहते हैं तो हमारे gyanxp मोबाइल ऐप पे ओ लेवल का कोर्स प्रोवाइड कर दिया गया है, जिसमें आप घर बैठे ओ लेवल एग्जाम की भी तैयारी कर सकते हैं। तो बस इस क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.